तो इस वीडियो में हम देखेंगे Board Exam दो हज़ार तेईस में विज्ञान की कॉपी कैसे लिखें। स्टूडेंट इसके साथ साथ ही हम देखेंगे कॉपी लिखते समय कौन कौन सी बातों का हमें ध्यान देना चाहिए। स्टूडेंट वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि Board Exam में हमें कॉपी को किस प्रकार से लिखना है। यदि आप कॉपी को अच्छे तरीके से लिखते हैं तो Board Exam में आप अच्छे नंबर भी गेन कर सकेंगे। सो स्टूडेंट वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। स्टूडेंट जैसा कि आप देख पा रहे हैं आपके सामने दो हज़ार बाईस कक्षा दस विज्ञान का क्वेश्चन पेपर है। तो इसी क्वेश्चन पेपर की सहायता से हम देखेंगे कि Board Exam में कॉपी को किस प्रकार से लिखेंगे। तो आइए स्टूडेंट देखते हैं सबसे पहला हमारा क्वेश्चन क्या है। सबसे पहला यहाँ पे स्टूडेंट आप देख सकते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे है जो कि पार्ट ए है। पार्ट ए हमारा बहुविकल्पी क्वेश्चन है। प्रत्येक क्वेश्चन हमारे एक एक नंबर के हैं। इसमें चार क्वेश्चन दिए गए हैं। तो चार क्वेश्चन में दिए गए हैं स्टूडेंट, प्रत्येक क्वेश्चन हमारे एक एक नंबर के हैं, जो कि प्रत्येक क्वेश्चन में चार ऑप्शन दिए गए हैं। चार ऑप्शन में से हमारा कोई एक आंसर सही होगा। तो किस प्रकार से हम लिखेंगे इस बहुविकल्पी क्वेश्चन को, तो आइए देखते हैं स्टूडेंट। सबसे पहले हम पार्ट ए को यदि सॉल्व कर रहे हैं तो लिखेंगे पार्ट ए। उसके बाद स्टूडेंट हम क्वेश्चन नंबर वन के उत्तर को लिखने जा रहे हैं तो हम क्या लिखेंगे, प्रश्नोत्तर संख्या फर्स्ट, जिस प्रकार से यहाँ पे हमने लिखा हुआ है। उसके बाद जो क है, क का मान लेते हैं तीसरा वाला आंसर सही है, तो इस प्रकार से तीसरा वाला आंसर जो भी होगा इस प्रकार से लिखकर सही का टिक लगा देंगे। उसके बाद जो ख का आंसर है, ख का पहला वाला आंसर सही है, तो इस प्रकार से हमने पहला वाला आंसर लिख के टिक लगा दिया। जैसे ग का चौथा वाला आंसर सही है और घ का दूसरा वाला आंसर सही है, तो आप क्या करेंगे इस प्रकार से लिख के ब्लैक पेन से सही का टिक लगा देंगे। और यहाँ पे स्टूडेंट आप क्वेश्चन देख सकते हैं कौन कौन से क्वेश्चन दिए गए हैं। क वाला क्वेश्चन कौन सा है, ख, उसके बाद ग। आप सारे क्वेश्चन देख सकते हैं कि क्वेश्चन कौन कौन से दिए गए हैं। उसके बाद स्टूडेंट जो घ वाला क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं घ वाला क्या क्वेश्चन है, वैद्युत शक्ति का मात्रक होता है, तो वैद्युत शक्ति का मात्रक वाट होता है, यानी कि दूसरा वाला आंसर इसका सही है। तो यहाँ पे हमने घ का दूसरा वाला आंसर इस प्रकार से लगा दिया। अब हम स्टूडेंट देखते हैं दूसरा वाला क्वेश्चन क्या दिया गया है। दूसरा वाला क्वेश्चन आप देख सकते हैं क ख ग तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, जो कि प्रत्येक क्वेश्चन दो दो नंबर के हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं क वाला क्वेश्चन क्या दिया गया है, वाहनों में उत्तल दर्पण का उपयोग क्यों किया जाता है। तो सबसे पहले हम इसका उत्तर लिखते हैं। स्टूडेंट हम क्वेश्चन नंबर दो का आंसर लिखने जा रहे हैं तो क्या लिखेंगे, प्रश्नोत्तर संख्या दो, यानी हम क्या करने जा रहे हैं, प्रश्न संख्या दूसरे का उत्तर लिखने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम क का लिखेंगे। क वाला क्वेश्चन हमारा क्या है, वाहनों में उत्तल दर्पण का उपयोग क्यों किया जाता है। तो हम लिखेंगे वाहनों में उत्तल दर्पण का उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि उत्तल दर्पण हमेशा सीधा व बिंब से छोटा प्रतिबिंब बनाता है, इसलिए वाहनों में उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। इस प्रकार से स्टूडेंट यदि आप कॉपी को इस प्रकार से लिखते हैं, यदि आप सही क्वेश्चन पूरा सही सही कर देते हैं तो आपको सत्तर में पैंसठ नंबर अवश्य ही मिलेंगे, इससे कम नंबर आपके नहीं हो सकते। स्टूडेंट वीडियो को अंत तक आप पूरा देखिएगा ताकि आपको स्टेप बाय स्टेप पता चल सके कि हम न्यूमेरिकल को किस प्रकार से कॉपी में लिखेंगे यानी सोल्यूशन करेंगे, और जो हमारे थ्योरेटिकल क्वेश्चन होते हैं उनके आंसर किस प्रकार से लिखेंगे। स्टूडेंट अब हम देखते हैं दूसरे का ख। दूसरे का ख क्वेश्चन देख सकते हैं, यह न्यूमेरिकली क्वेश्चन है जो कि यह भी हमारा दो नंबर का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या है, एक अवतल लेंस की फोकस दूरी तीस सेंटीमीटर है, वस्तु का लेंस से कितनी दूरी पर रखें जिससे वस्तु का प्रतिबिंब लेंस से बीस सेमी की दूरी पर बने।
यह क्या है, हमारा न्यूमेरिकली क्वेश्चन है। तो इसे हम किस प्रकार सॉल्व करेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे स्टूडेंट जो न्यूमेरिकली क्वेश्चन है, न्यूमेरिकली क्वेश्चन में हम लिखेंगे कि हमें कौन कौन सी चीज़ें दी गई हैं। तो इस प्रकार से ब्लैक पेन से हम लिखेंगे गिवन, यानी हमें कौन कौन सा चीज़ दिया गया है। तो हमें एफ का मान दिया गया है, वी का मान दिया गया है, यू का मान, इस प्रकार से अब हम लिख लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे स्टूडेंट, जो भी हमारा फार्मूला होगा उस फार्मूले को हम यहाँ पे लिखेंगे किस प्रकार से, लेंस के सूत्र से। इस प्रकार से आपको क्या करना है, फार्मूला लिखना है, फार्मूला लिख के बॉक्स में बंद कर देना है। उसके बाद स्टूडेंट हम किस प्रकार से सॉल्व करेंगे, उसके बाद फार्मूले में एफ we value सारी पुट कर देना है, पुट करके आपको सॉल्व कर देना है। तो यहाँ पे आप जब सॉल्व करेंगे तो जो भी लास्ट में यानी जो भी हमारा मान आएगा, जैसे कि यहाँ पे u का मान माइनस बारह सेमी आया, तो हम क्या करेंगे, u बराबर माइनस बारह सेमी को ब्लैक पेन से बॉक्स में बंद करके इस प्रकार से हम क्या लिख देंगे, आंसर लिख देंगे। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, न्यूमेरिकली क्वेश्चन को हल करना है। अब हम स्टूडेंट आगे देखते हैं, यह जो दूसरे का ग है, ग क्या है, निकट दृष्टि दोष क्या होता है, इसका निवारण कैसे होता है। इसमें हमें दो क्वेश्चन पूछा गया है। पहला क्वेश्चन क्या है, निकट दृष्टि दोष क्या होता है, हमें बताना है कि निकट दृष्टि दोष क्या होता है। उसके बाद जो दूसरा इसमें क्वेश्चन पूछा गया है, इसका निवारण कैसे होता है। तो आइए अब हम इसका स्टूडेंट देखते हैं किस प्रकार से इसका हम उत्तर लिखेंगे। तो यहाँ पर हम ग का उत्तर लिख रहे हैं स्टूडेंट। सबसे पहले हम लिखेंगे निकट दृष्टि दोष, यानी निकट दृष्टि दोष क्या होता है। यह जो हमने यहाँ पे निकट दृष्टि दोष लिखा है, आपको क्या करना है, ब्लैक पेन से इसको भी अंडरलाइन कर देना है हेडिंग को। तो हम देखेंगे निकट दृष्टि दोष में व्यक्ति को निकट यानी कि पास की वस्तुएं दिखाई देती हैं, दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई देती। तो इस प्रकार से क्या करना है, आपको निकट दृष्टि दोष लिखना है, यानी निकट दृष्टि दोष क्या होता है। अब आगे क्वेश्चन में दिया गया है निवारण, यानी निवारण किस प्रकार से करते हैं। तो निकट दृष्टि दोष का निवारण अवतल लेंस लगाकर किया जाता है। इस प्रकार से यहाँ पे जो हमने निवारण लिखा है इसको भी आप क्या करेंगे, ब्लैक पेन से अंडरलाइन कर देंगे। उसके बाद स्टूडेंट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड आप यहाँ पे देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड के यह जो ख वाला पार्ट है, इस पार्ट को हम सॉल्व करेंगे। तो किस प्रकार से सॉल्व करेंगे, यह हमारा न्यूमेरिकली क्वेश्चन है, इसलिए हमने आपको सॉल्व करके बताया हुआ है कि आप किस प्रकार से बोर्ड की कॉपी में न्यूमेरिकली क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो आइए स्टूडेंट देखते हैं। यदि मान लीजिए कि आपकी कॉपी में दो तीन लाइन नीचे बच गया तो आपको क्या करना है, इस पेज से स्टार्ट नहीं करना है, आपको अगले वाले पेज से स्टार्ट करना है लिखना। यहाँ पर स्टूडेंट मैंने आपको सिर्फ बताने के लिए यहाँ से स्टार्ट कर दिया है, लेकिन आपको यहाँ से स्टार्ट नहीं करना है। आप जब भी स्टार्ट करेंगे आप अगले पेज से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे दो तीन लाइन सिर्फ बचा है, इतने लाइन में आपको क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। तो हम तीसरे वाले क्वेश्चन का जा रहे हैं सोल्यूशन करने, तो हम क्या लिखेंगे, प्रश्नोत्तर संख्या तीन, यानी तीसरे वाले क्वेश्चन का हम जा रहे हैं उत्तर लिखने या सॉल्व करने उसे। तो इस प्रकार से आप लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर तीसरे वाले का ख हम जा रहे हैं सॉल्व करने, तो यहाँ पे ख लिखेंगे, उसके बाद लिखेंगे हल, यानी हम क्या कर रहे हैं, तीसरे क्वेश्चन का हल कर रहे हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम लिखेंगे गिवन, यानी हमें कौन कौन सी चीज़ें दी गई हैं। तो यहाँ पे यदि आप क्वेश्चन देखेंगे तो क्वेश्चन में आप देख सकते हैं प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है आपको बताना है। उसके बाद एल लंबाई तथा ए मोटाई के तार का प्रतिरोध दस ओम है। इसी पदार्थ के एक अन्य तार जिसकी लंबाई एल बाई थ्री तथा मोटाई थ्री ए हो तब उसका प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। यह क्वेश्चन स्टूडेंट आपका चार नंबर में आया हुआ क्वेश्चन है। तो आइए इसे अब हम सॉल्व करते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें गिवन यानी कौन कौन सी चीज़ें दी गई हैं। हमें एक तार दिया गया है जिसका मोटाई ए है और उसका प्रतिरोध दस ओम है और लंबाई एल है। तो हम इस प्रकार से लिख लेंगे, तार की लंबाई कैपिटल एल, तार की मोटाई कैपिटल ए, तार का प्रतिरोध दस ओम। तो अब हम स्टूडेंट जो भी फार्मूला यूज करेंगे सबसे पहले वो फार्मूला लिख देंगे। तो इस प्रकार से लिख देंगे सूत्र से, यानी सूत्र से जो भी हम फार्मूला यूज करेंगे उस फार्मूले को पहले लिख देंगे। उसके बाद यह जो वैल्यू है इस फार्मूले में हम पुट कर दिए। उसके बाद इसको मान लिया समीकरण नंबर एक हो गया। अब हम क्वेश्चन को फिर से पढ़ते हैं। दूसरी स्थिति में हमें क्या दिया गया है, यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ तक हमने हल कर लिया। अब दूसरी स्थिति में हमें दिया गया है इसी पदार्थ के एक अन्य तार जिसकी लंबाई एल बाई थ्री तथा मोटाई थ्री ए हो तब उसका प्रतिरोध ज्ञात करना है। तो यहाँ पे हमें कौन कौन सी चीज़ें दी गई हैं द्वितीय स्थिति में। एक हमें तार दिया गया है, मान लेते हैं उस तार का प्रतिरोध कैपिटल आर डैश है और जिसका हमें प्रतिरोध ज्ञात करना है। उस तार की मोटाई जो है थ्री ए दिया गया है और जो लंबाई है एल बाई थ्री यहाँ पे दिया गया है। तो आइए अब हम आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। इस प्रकार से स्टूडेंट आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने लिखा हुआ है तार की लंबाई एल बाई थ्री और तार की मोटाई थ्री ए, माना तार का प्रतिरोध आर डैश हमने माना हुआ है तो आर डैश लिख लिया। यानी इस प्रकार से आपको सारी वैल्यू लिख लेनी है। उसके बाद जो भी फार्मूले को यूज करेंगे लिखेंगे सूत्र से, यानी कौन सा सूत्र हम इस्तेमाल करने जा रहे हैं, यूज करने जा रहे हैं। तो आर बराबर रो एल बाई ए यह फार्मूला हम यूज करने जा रहे हैं तो लिखेंगे और फिर यह सारी वैल्यू इस फार्मूले में पुट कर देंगे और इसको हम मान लेंगे समीकरण नंबर दो। तो अब हमें आर डैश का मान पता करना है तो हम समीकरण दो भागे समीकरण एक कर देंगे। तो आइए अब हम आगे देखते हैं। आगे स्टूडेंट समीकरण दो भागे समीकरण एक हमने किया, हमने समीकरण दो भागे समीकरण एक किया तो लेफ्ट साइड का लेफ्ट साइड में डिवाइड होगा, राइट साइड का राइट साइड में डिवाइड होगा। तो इस प्रकार से आप क्या करेंगे, वन बाई वन करके स्टेप बाय स्टेप इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे लास्ट में हमारा आंसर आ गया आर डैश बराबर टेन अपान में नाइन ओम। यही हमारा क्या हो गया, फाइनल आंसर हो गया। तो इस प्रकार से आपको स्टूडेंट क्या करना है, सोल्यूशन करना है। स्टूडेंट यदि आप इस दो हज़ार बाईस क्लास टेंथ विज्ञान के क्वेश्चन पेपर का सोल्यूशन नहीं देखे होंगे तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जहां से जाके आप देख सकते हैं। स्टूडेंट वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहें।